दोस्तो, Final Solution YouTube चैनल में आपका सौगत है दोस्तो, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ ऐसे तीन प्रकार के गुपत इशारे जो शादिशुदा आउरत या फिर हुआरी लड़की उस पुरूश को देती है अगर उसको कोई भी पुरूश या कोई भी मर्द ज्यादा पसंद आने लगती है तो दोस्तो, अगर आपको किसी आउरत से या किसी भी लड़की से या ये तीन प्रकार के इशारे में से कोई भी एक या दो इशारे मिलते है तो आप गैरेंटी के साथ अनुमान लगा सकते हो कि वो आउरत या लड़की आपको पसंद करती है तो दोस्तो, अगर आपको जानना है कि कौन से है वो तीन प्रकार के इशारे तो आज का ये वीडियो आप पूरा ज़रूर देखें तो चलिए दोस्तो वीडियो शुरू करते है नमबर एक अपने परस्नल फैमिली मैटर आपसे शेयर करना दोस्तो इसका मतलब यह है कि अगर उस अवरत या उस लड़की के घर में कोई ना कोई प्रॉबलम होती है या कुछ परस्नल फैमिली मैटर होता है तो वो औरत या लड़की आपको उसका परस्नल फैमिली मैटर बताती है आपके साथ सब कुछ शेयर करती है कि आज मेरे घर में ये सब प्रॉबलम चल रहा है मेरे परिवार वाले ऐसा करते है मेरा भाई मेरे भाईया और ऐसा करते ह आने की वो आपको अपने personal family matter के बारे में या अपने life के personal matter के बारे में सब कुछ बताती है तो इसका ऐसा मतलब होता है कि वो आपको पसंद करती है क्योंकि दोस्तों कोई भी और या कोई भी लड़की किसी भी पूरुष को अपने personal family बिल्कुल भी नहीं बताती है और जब वहां अवरत या लड़की आपको यह सब बता रही है तो इसका मतलब यह है कि वह आपको अपना समझती है और वह आपको मन ही मन में पसंद करती है नमर 2 तुमारा साथ दोंगा और दोस्तों अगर ऐसा आपके साथ हमेशा होता है तो आप गैरेंटी के साथ बोल सकते हो कि वह आपको पसंद करती है दिर रात तक आपसे बात करना या मैसेश करना दोस्तों रात के गैरा बजने के बाद अगर कोई भी औरत या लड़की आपको हमेशा मैसेश करती है या आपसे फोन पर बाते करती है आपका हाल चाल पूछती है आपके बारे में जानने की कोशिश करती है आपने दिन भर में क क्या किया उन कामों के बारे में पूछती है एनि कि वह आपके बारे में जानना चाहती है तो इसका मतलब यह है कि वह आपको पसंद करती है दोस्तों रात का समय ऐसा होता है जिसमें कोई हर इंसान ऐसे व्यक्ति से बात करना चाहता है जिसको पसंद करता है ना कि ऐसे व्यक् करती है या आपको मेसेजेस करती है तो इसका यह मतलब होता है कि वह थोड़ा ना थोड़ा आपको पसंद करती है